सबी साथियों को नमस्कार साथियों आज की इस वोड़ों में हम बात करेंगे कमरकस के फाइदे के बारे में जिया साथियों कमरकस जिसे ढाक के गौंद, लाल गौंद, छीला के गौंद के नाम से भी जाने जाता है सातियों आज की सफीड में बताऊंगा मैं आपको कमरकस के फाइदे और कमरकस को लेने का तरीका सातियों कमरकस में पोसब ततों से भरपूर होता है burden क्योंकि इसमें magnesium, phosphorus, loha, potassium, sodium और folate होता है जो जोडों के दर्द और पीट दर्द को कम करने में सबसे अच्छा है इसके अलावा यह हड़ियों को पोसंद देकर जोडों को चिकनाई देता है इस पिरकार गठिया जैसी हड़ियों की समस्या को रोकने के लिए और हड़ियों को मजबूत बनाने में यह बहुती सायक है सातियों कमरकस के सेवन से जो जोडों का दर्द है वो कुछी दिनों में धीरे धीरे दूर हो जाता है सातियों इस दवा का किसी पिरकार का कोई नुकसान नहीं है सातियों यह दवा सबी पिरकार के जो सारीर के दर्द होते है जिसे कई बार उम्र बढ़ने के साथ साथ जो सरीर के जोईंटों में दर्द होते है उसको दूर करने के लिए भी ये कमरकस बहुत ही उपयोगी है इसके सेवन से सभी पिरकार के सारे रिक दर्द दूर हो जाते है साथियो इसका लावा ये दवा जो पूर्सों में सामाने कमजोरी है जो सारे रिक कमजोरी है उसको दूर करने में भी बहुती सायक है तो साथियो अब बताते हैं आपको कि सारे रिक दर्द में कमरकस का इस्तिमाल किस पिरकार किया जाता है सातियों आपको लेनी हैं 50 ग्राम कमरकस, 50 ग्राम आमी हल्दी, 50 ग्राम खुरंड और 100 ग्राम बाल मिश्री सातिय तीनुट चारों चीजे आपको जो आपके आसपास पंसारी है उसकी दुकान पर आसानी से मिल जाएगी अब सातियों इन दवा के इस्तिमाल के किस प्रिकार करना है वो बताते हैं आपको सातियों इन सारे दवा को एक साथ मिलाकर बिल्कुल बारिक पीश लीजिए तो सातियों बारिक पिछने के बाद रात को सोते समय एक चमश दवा करीब 10 ग्राम दवा रात को सोते समय हलके से गरम दूद के साथ सेवन करे यह सातियों यह दवार आपको रोजाना रात को सोते समय हलके से गरम दूद के साथ सेवन करनी है सात्यों इसके लगातार इस्तिमाल से ही जो आपका सारे की दर्द है वो दूर हो जाता है अगर दोस्तों मेरे द्वारा बतेगे जानकर अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करे और हमारी ऐसी जानकरी पाने के लिए हमारे चैनल पंसारी के नुश्के को सब्सक्राइब करे सात्यों फी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार